अपने साथ एक bad experience होने के बाद एक doctor new building में move होती है पर ये building उससे भी जादा दर्दनाग होगी Hello friends, आज मैं आपको The Resident ये 2011 की एक thriller Hollywood movie explain करने वाला हूँ ये movie हमेशा आपको आपके seat के edge पर रखती है तो अंदा इस video को ज़रूर देखेगा स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करता हूँ अगर आपको वीडियो चलगता है तो ब्लीज लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीज़ेगा अब इनाग से जरी के explain जहां स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारी main character जिसका नाम है Juliet है हमसे introduce होती है एक doctor है hospital की ER department में काम करती है इसका मतलब एक कोई भी emergency जैसी accidents वगिरा यह सब उसे ही treat करने पड़ते है आज राद घराग कर उसने सोने की कोशिश की पर उस सो नहीं पा रही थी अभी recently उसके साथ कुछ हुआ है जिसके बारे में हमें movie में आगे पता चलेगा अलग-अलग apartments उसने टूंडे पर यह New York है यहाँ बस space की बहुत सारी कमी है और उसके budget में उसे सही से apartment मिल नहीं रही थी finally एक जगा से उसे call आया यह वो देखने के लिए वह हमारा और एक main character जिसका नामें Max यह renovation कर रहा था actually इस पूरी building का owner वही है जूलेट ने घर देखा तो यह बहुत ही वड़ा था तो उसे लगता है कि यह afford नहीं कर पाएगी पर इसका rent बहुत ही कम है वो Max से बुछती है कि इतना कम क्यों Max ने कहा कि यहाँ बहुत heat होती है इस building का structure उस type का है building के नीचे से underground trains भी जाती है इस वज़े से सब कुछ building vibrate कर सकती है पूरी building का renovation चल रहा था तो थोड़े दिनों के लिए दखलिफ हो सकती है जूलेट मैक्स से कहती है कि मैं ER की डॉक्टर हूँ जब भी उस होती है तो बहुत ही deep sleep लेती है उसे कोई भी problem नहीं होगा यह apartment उसने finalize कर दिये जूलेट का सामानवगरा move करने में मैक्स उसकी help करता है move करते वग जूलेट मैक्स के grandfather से मिली यह बहुती creepy type थे वो उसे बुछते हैं क्या तुमारे पास कोई pets है यहापर कोई भी pets allowed नहीं जूलेट कहती कि नहीं जूलेट की पास कोई भी pets नहीं था grandfather को जादा आवाज भी अच्छी नहीं लगते तो वो भी जूलेट नहीं करेगी इस अजीब सी meeting के पाथ जूलेट इस घर में move हो गई रात में apartment में उसे बहुती अजीब लगता है जैसे कि उस पर कोई नज़र रख रहा है यह उसका new apartment है तो शायद इसी वज़े से लग रहा है यह सोच कर वो इसे ignore कर देती है अगरी दिन जब वो घर आई तो उसके door के सामने कुछ gift रखे हुए थे इसे लगा कि gift max ने दिये है नेक्सिन में जब वो फिर से काम पर थी तो उसके friend उसे बहार चलने के लिए invite कर दिया जूलेट ने इसके लिए मना कर दिया उसके friend उसे समझाती है कि उसने तुमें दोका दिया इस वज़े से तुम इतना disturb होने की ज़रुद नहीं है उसका मतलब है जूलेट के रोमिया ने उसे धोका दिया था धोका होने के बाद जूलेट खुद पर ही शक करती है उसे लगता है कि उसके लिए enough नहीं थी उसके friend ने कहा कि ओ घटी आदमी था तो मैं उसके बारे में इतना सोचने की जरुद नहीं तुमें अब move on करना चाहिए जूलेट जब घर पर आई तो मैक से मिलती है गिफ्ट देने के लिए उसने मैक सको thank you कहा मैक स कहता है कि मैंने तुम्हें gift नहीं दिये यह actual में grandpa ने दिये हुए थे जूलेट फिर grandpa को thank you कहने के लिए की grandpa अकेले पढ़ जाते है तो जूलेट की company चाहते थे वह जूलेट कहती है कि मैं जरा busy हूँ और वहाँ से चली कही अपनी friend की बात मान कर एक दिन जूलेट उसके साथ art gallery में गई हुई थी वही पर वो मैक से टक रही जूलेट मैक से यह दिये क्या हम घर तक walk कर सकते है मैक स को भी उसके साथ होना अच्छा रखता है इन दोनों ने फिर चलते जलते अलग-अलग चीज़ों के बार में बात कि एक्चुली जूलेट के parents drug addict थे ऐसी condition में उसने education लिया और वो doctor बनी मैक्स और जूलेट ही एक दूसरे से अच्छे खुल मिल रहे थे यह सब जूलेट के ex ने देख लिया उसका नाम है Jack घर आने पर जूलेट मैक्स को किस करने लग गई मैक्स ज़रा दूर हो जाता है जूलेट को इमेरस लगा कहती है यह शायद बुरा आइडा है वो एक tenant है और owner के साथ अगर उसने कोई भी relationship रखी और कुछ गड़बड होके तो उसे घर छोड़ना पड़ेगा रात में जूलेट जब बात ले रही थे तो बात में ही एक hole है उस hole से उसे कोई देख रहा था उसे महसुस हुआ खिड़गी के पास कोई है उसने चेक किया तो खिड़गी खुली थी पर वहाँ कोई भी नहीं था नेक्स डे मैंस जूलेट को कॉल करता है कहता है कल हमारे बीच दरा ओकोर्ड हो गया आज मैं तुमारे लिए टिनर बनाता हू ये जूलेट को अच्छा लगता है डिनर पर जूलेट मैंक्स कहती है कि तुमारी वज़े से इस बिल्डिंग में मुझे घर की तरह लग रहा है उसने से बोचा कि आज तक तुमारी शादी क्यों नहीं हुए मैंक्स कहता है मैरी कभी सिरियस रिलेशनशिप थी ही नहीं वो हमेशा इस बिल्डिंग का खैल रखता है बाद में अपनी ग्रैंट फादर का उससे कोई समझ सके ऐसा कोई कभी मिला नहीं इनका डिनर खतम होने के बाद ये फेसे नजदी का रहे थे पर जुलिएट कहती है कि एक बाद आइड़ा है दोर बन करने के बाद फिर से ओबन करकर वो बहार आ जाती है मैंक्स भी उसका इवेट कर रहा था ये दोन अंदर जाकर इंटिमेट होने लग जाते है बेड में अचानंग जुलिएट को ज़रा अंगमर्डेवल लगने लग गया वो कहती है मैं हमेशा से मेरे एक्स के साथ ही थी मुझे सिर्फ उसी क्या आदत है ये सब करना उसके लिए बहात ही हार्ट है मैक्स भी सब कुछ समझ गया और यहां से चला जाता है अब इसके बाद हमें मैक्स के बारे में पता चलता है वो जुलिएट को बहुत ही पहले से जानता था एक दिन जब वो अपनी ग्रैनफादर को लेकर होस्पिटल में गया था तो वही पर उसने जुलिएट को देखा जुलिएट उसे बहुत अच्छी लगी थी उसने नोटिस बोर्ट पर देखा कि जुलिएट को एक अपार्मेंट चाही है इसी वाज़े से उसने खुच से कॉल किया था उससे देखने के बाद हमेशा उस पर वो नज़र रख रहा था ये बिल्डिंग भी बहुत पुरानी और अज़ी बिल्डिंग है मैक्स एक्च्छल में वाल्स के पीछे से जुलिएट के पूरे घर को देख सकता है हमने प्रिवियस सीन में देखा ये जुलिएट को बात लेता हुआ वो देख रहा था ये और कोई नहीं तो मैक्स है जुलिएट को हमेश लगता है कि उसके घर में कोई न कोई है तो अक्च्छल में मैक्स ही उसके घर में घुसाता है जब वो सो रही होती है तो उस पर नज़र रखता है अल्ली दिन मैक्स जब ग्रैंटपा को मेडिसिन दे रहा था तो ग्रैंटपा गहते हैं मुझे तुम्हारा सब कुछ पता है तुम भी तुम्हारे फादर की तरह एक परवर्ट हो वो एक वीक आदमी थे तुम्हारी मदर बहुत ही ब्यूटिफुल थी पर उसका डिसीजन गलत निकला तुम भी तुम्हारी फादर की तरह ही वीक निकले इस कन्वेसेशन से में पता चलता है यह मैक्स जो जुलिएट के साथ अब कर रहा है यही चीज उसने और भी लड़क्यों के साथ की है उसके ग्रैंड वादर इसके लिए उसे हेट करते है शायद मैक्स के फादर भी इसी तरह की चीज़े करते थे मैक्स को इन सब बातों से बहुत तकलिफ होती है अगली दिन उसने जुलिएट का फिर से पीछा किया वाइन शॉब में उसे टकरा कर पिटेंड करता है कि उनका मिलना सिर्फ एक कोइंसिडन्स है जुलिएट मैक्स से कल रात के लिए सौरी कहते है उसने का कि हमारी बिच रिलेशन्शिप होना एक गलत आई रहे मैक्स भी उसके सामने मान जाता है पर उसे इतने आसनी से छोड़ने ने वाला आज रात जब जुलिएट सो रही थी तो मैक्स उसके रूम में आकर उसे किस करता है जुलिएट थोड़ी देर में नीन से उट गई उसने कीचन में जाकर देखा तो नोटिस करती है कि वा हॉलो स्पेस है अगली दिन उसने मैक्स को इसके बारे में बताया यहाँ पर वाइन वगिरा रखने के लिए एक स्टा रूम था एक्च्वल में इस रूम से होकर मैक्स उसके घर में खुश सकता था जुलिएट को अभी भी इसके बारे में पता नहीं इस रूम का काम करने के लिए मैक्स पूरा दिन इसी घर में रुका जुलिएट की अलग-अलग चीज़े यूज करता है अपने आपको प्लीज कर रहा था जुलिएट को उसका एक्स बाइफरेंड जैक यह बहुत दिनों से मनाने की कोशिश कर रहा है आज उसे फिर से मैसेज करता है तो जुलिएट उसे आज मिलने के लिए रिडी थी उनके लिए यू डिनर बनाने वाली है तो सब को सामान लेकर घर पर आई मैक्स का काम अब खतम हो चुगा था वो कहता है जुलिए दिनर बनाने के लिए हेल्प कर सकता हू जूलेट इसे मतला कर देती है मैकस ने कहा कि हमारे बीच चल क्या रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा हम दोरों के relationship के शुरुवात यह तुमने की थी जूलेट उसे कहती है कि मैंने तुमें कहा कि हम दोरों को date करने अच्छा idea नहीं मैक्स गहता है अगर तो मुझे छोड़ने वाली थी तो तुमें स्टार्ट ही नहीं करना चाहिए था इसके बाद वो यहाँ से चला गया जूलियट का जब ध्यान नहीं था तो मैक्स फिर से अपार्मेंट में पहुच गया था इसके सब मोबाईल वगरा सबकोज उसने चेक किया उसे जैक के बारे में पता चला वो अपार्मेंट में था तब ही जैक वहाँ पहुच जाता है जैक के पास एक छोटा सा डॉग है डॉग ने घर में मैक्स को देखा और वो बाग करने लगता है मैक जल्दी से यहाँ से भाग कया जैक ने जुलिएट से सौरी कहा वो कहता है तुम्हारे बिना में बरबाद हो चुका हूँ उसे बहुत ही जादा मिस्स करता है जुलिएट भी उसे कहती है कि मैं किसी के और के साथ नहीं हो सकती यह दोनों फिर एक दुसरे के साथ इंडिमेट हो जाते है जैक को मॉर्निंग में जल्दी उड़ना था तो घर चला कया जुलिएट ज़रा वाइन लेती है उसके बाद वो बेहोश होकर सो गई एक्च्वल में हमेशा से मैं कि जुलिएट की वाइन में ट्रग मिलाता है इसी वज़े से वो कभी भी रात में उठती नहीं उसके पास आकर उस पर नजर रख सकता है उसके साथ जो चाहे वो कर सकता है हर रात बेहोश होने की वज़े से जुलिएट ज़रा लेट उठती थी उसके sleep भी complete नहीं होती थी तो इस बात से वो disturbed हो गई उसे रखता है कि उसके apartment में कुछ ना कुछ तो गड़बड है उसने फिर अपने पूरे apartment में hidden security cameras लगा दिये अगर apartment में कुछ भी move होता है तो इसे notification आएगी इस cameras में night vision भी है याने कि अंधिरे में में उसे सब कुछ दिखेगा इन cameras के वारे में Max को कुछ भी पता नहीं था Max अपने grandfather का खैल रखते हो तंग आ गया था तो एक दिन drug का overdose करकर उन्हें हो मार डालता है Juliet और Jack ये regularly एक दूसरे से मिलने लग गए थे तो ये सब देखकर Max बहुत ज़्यादा जेलस हो गया Max Jack का पीछा करता है उसने सीडियो से उसे नीचे किरा दिया आज राद Max फेसे Juliet के पास आया उसके साथ intimate हो रहा था तबी Juliet की आग खुल जाती है वो इस बार उसे सिरीन से ड्रग कर देता है अगली सुबा जुलेट फेसे लेट हो चुकी थी उसने बेडरूम में सिरीन्स की उपर का कवर नोटिस किया उसे शक आता है वो अपना बलड और यूरीन सैंपल हॉस्पिटल में जेक करने के लिए देती है यह आपर उसे पता जल गया तभी उसे एक रस्ता मिल गया यह वही वे है जहाँ से मैक्स जुलेट के अपर्मेंट में इंटर होता है जैक जब यह सब देखे रहा था तो मैक्स उसके पीछे ही था अब इसके बाद क्या हुआ यह हमें आगे पता चलेगा जुलेट जैक को ढूंड़ते हुए जल्दी से अपने अपर्मेंट में आ गई फिर वो कल रात का सिक्यूरिटी फूटेज अपने कॉम्पीटर पर चेक करती है उसने देखा यह मैक्स ने उसका कल रात रेप किया था वो बहुत ही जादा डिस्टरब हो गई तब ही मैक्स घर में इंटर हो गया उसके सामने दिखा नहीं सकती कि उसे सब कुछ पता चल गया है वो सावदान हो गई मैक्स को दिखाना नहीं चाहती थी उसे सब कुछ पता है मैक्स ने फेस से जुलिएट के लिए वाइन लाई है इस बार वो खुद भी इस वाइन को पी रहा था जुलिएट डिस्टरब दिख रही थी तो उसे वो पूछ लेता है जुलिएट कहती है आज कल मेरी नीन अच्छे से हो नहीं रही जुलिएट उठकर फोन लगाने की कोशिश करती है पर मैक्स उसे फोन ले लेता है वो गयता है तुम उसे कॉल क्यों करना चाते हो उसने तुम पर चीट किया था मैक्स ने जुलिएट को बगड़ा और बेटने के लिए कहा जुलिएट डर गई थी पुछती है क्यों है कहा मैक्स सेंच लेकर फ़र से जुलिएट को ड्रक करने की कुशिश करता है यहो सकसेस्फूलिक कर नहीं पाया जुलिएट के हाद में एक चाको था इससे उसने मैक्स पर वार किया वो जल्दी से यहाँ से भागने की कुशिश कर दिया पर मैक्स ने पुरे घर को लॉक कर दिया था ड्रक की वज़े से उसे नीन ना है इसलिए उसने अलग-अलग गोली आ ली मैक्स फिर से घर के अंदर आ गया उसे बेड के पास पकड लेता है जुलेट जल्दी से उसे मार कर बाथरूम में छुप जाती है पाथरूम के मिरर से भी कुछ आवाज आ रही थी एक्चुली मिरर के पीछे मैक्स सब कुछ देख सकता था मिरर तोड़कर जुलेट को अंदर खिज लेता है जुलेट मिरर के इकास से मैक्स पर वार करती है इन टरल्स में से वो भाग रही थी मैस कहता है तुमूहासे नहीं बाग सकती है यहासे कोई भी नहीं बाग सकता जुलेट ने आसपास सारे चीज़े देखी तुसे एक नेल पंचर मिल कया मैक्स उसे कही भी नहीं दिखता मैक्स उसे पगड़ कर नीचे किरा देता है वो जब उसके पास आया तो जुलिएट ने नेल्स उसके बॉड़ी में पंच कर दिया वो बहुत ही जादा हर्ट हो जुका था पर फिर भी उसका पीछा करता है जुलिएट भागते वागते एक स्टोर रूम में आ गई थी वही पर वो जैक की बॉड़ी पाती है जैक ने जब मैक्स का वेट होंडा था तब मैक्स ने उसे मार डाला मैक्स फिर से जुलिएट के पास बहुच गया था इस बार बहुत सारे वार करकर जुलिएट फाइनल उसे मार डालती है इसे के साथ इस मुवी का एंट हो गया दिखने में लोग कितने मी नॉर्मल लगे पर उसके अंदर क्या चल रहा है ये कोई भी पता नहीं सकता सावधान रहे सतरक रहे फिर से मिलेंगे Crime Patrol के और एक एपिसोड में तो आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल नोटिवेशन आएकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुविए के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखे